आज अपने सभी मोर्चान के प्रदेश के पजानीकारी की सयुच्त गढ़ब हो रही है यहां कोमन चर्चा होगी 2024 का प्रवेश हो चुका है और 2024 में लोकसवाद चुनाव है ऐसे में अब कुछी दिन बच गये हैं तो तमाम पाटी तैयारी में लगी हुई है लेकिन बिजेपी के तैयारी जोरो सोरो पे है बिहार बिजेपी के प्रदेश अधियक समराट चोधरे ने एक बार फिर से बरी बैठक बुलाई है जिसमें तमाम मोर्चा यूँ कहें तो साथ मोर्चा है किसान मोर्चा हो युवा मोर्चा हो या महिला मोर्चा हो साथ में जितने भी मोडचा सभी मोडचा को भुला करके मंद्र दे रहे हैं, मोधी मंद्र खास करके क्योंकि 2024 का लोगसभा चुनाद बेहद खास होने वाला है और टस्टन का माहोल होने वाला है क्योंकि एक तरफ इंडिया गटबंदर है तो दूसरी तरफ इंडिये एक तरफ मोधी अकेले तो दूसरी तरफ तमाम विपक्ष की पार्टियां ऐसे में देखना दिल्चस वराता है कि 24 में क्या कुछ होता है लेकिन जिस तरह से ये बैठक बुलाई गई है सातो मोर्चा का और तमाम मोर्चे को बताया जागा क्या कुछ करना है क्योंकि इससे पहले भी विजेपी ने तमाम कार्यकरताओं को हर बूत मजबूत करने की बात करती है लेकिन आज इस तरह से तमाम मोर्चा की बैठक बुलाई गई है इस मोर्चा में जिस तरह से लोग सामिल हुए हैं देख सकते हैं तस्वीर या बिहार बिजेपी के परदेश कारयले के अंदर की तस्वीर अटल सभागार की जहां पे तमाम मोर्चा बैठे हुए है चर्चाएं चल लई है 24 को ले करके खास करके क्योंकि 24 में कैसे जितना है 40 लोग सवा सीट है बिहार में और 400 लोग सवा सीट पे जीत हासिल करनी है पिछले बार बिहार के CM नितीश कुमार साथ थे NDA के तो 49 सीट जीती थी इस बार अलग हो गया है तो कहीं न कहीं ट्रस्ट का माहोल है और काफी टकर होने वाला है बिहार में क्योंकि 40 लोग सवा सीट जीतने का दावा लगातार विज़े भी कर रही है और कह भी रही है इस बार हम 40 में से 40 सीट जीतेंगे पिछली बार तो 49 जीते थे लेकिन इस बार 40 का 40 शीट जीतेंगे और तमाम तैयारी हमारी पूरी है और फिर से तमाम मोर्चा को भुला करके वही मोदी मंतर दे रहे हैं कि आखिर क्या कुछ करना है किस तरह से रन्निती बनाना है कैसे जो भोटर को अपने पाले में करना है मोदी के पाले में करना है जो काम मोदी ने किया है उसको ले करके बताना है तमाम जो भोटर है उसे कैसे लुआना है इन चीजों को ले करके तैयारी देखिए किस तरह से की जा रही है और तमाम मोर्च पहुँचे हुए हैं तमाम मोर्चा को उनकी जानकारी दे रहे आखिर क्या कुछ करना है किस तरह से रन्निती बनाना है क्योंकि पिछले बार स्यम्नितीज कुमार थे तो 49 जीत गए थे लेकिन इस बार स्यम्नितीज कुमार साथ नहीं है तो 40 कैसे जितना है किस तरह से जितना है क्या करना है क्या नहीं करना कितनी मेहनद करना है तमाम चीजए बता रहे हैं इसमें वाव्जूद है और तमाम लोग टैयारी में जूट oh n ещё क्योंकि आब लोग पूर गए नहीं है तो तैयारी कैसी करने है क्योंकि इस बार जो माहोल है वो काफी गर्म होने वाला है और 24 का चुनाब भी काफी रोवांच होगा क्योंकि मोदी अकेले सब पे भारी परेंगे या नहीं या तो 24 के लोग सबाद चुनाब के बाद ही पता चलेगा कमलेश कुमार लाइब बिहार पटना यूट्यूब पर सबस्क्राइब और फेस्बुक पर लाइक जरूर करें